हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। news in hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे धर्म शास्त्रों में बताया गया है कि अगर आप शिवजी की पूजा सच्चे मन और सच्ची श्रद्धा के साथ करते हैं तो इससे आपके जीवन में धन की कमी हमेशा के लिए दूर हो सकती है और इनकी पूजा करने से आपके जीवन में हमेशा सुख और समृद्धि का वास होता है। अगर आप चाहते हैं कि शिवजी आपके ऊपर प्रसन्न होकर आपकी हर मनोकामना को पूरा करें तो इसके लिए रोज सुबह शिवलिंगी पर जल, दूध, चावल आदि चीजें अर्पित करनी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि शिवजी की पूजा करने से कुंडली के ग्रह दोष भी दूर हो जाते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको शिवजी को अर्पित करने से आपकी कुंडली के ग्रह दोष दूर हो सकते हैं। अगर आपकी कुंडली में सूर्य का दोष जुड़ा है तो उसके दूर करने के लिए आपको पीले फूलों से शिवजी की पूजा करें। शिवजी को दूध अर्पित करने से चंद्रमा का दोष दूर होता है। आपकी कुंडली में मंगल का दोष है तो शिवजी को सिंदूर और लाल फूल अर्पित करें। शिवजी को बेलपत्र चढ़ाने से बुध ग्रह से जुड़े दोष दूर हो जाते हैं। यदि आपकी कुंडली में गुरु के दोषों को दूर करने के लिए शिवजी को चने की दाल और बेसन के लड्डू चढ़ाएं। नियमित रूप से शिवजी को जल चढ़ाने से आपकी कुंडली से शुक्र के सभी दोष दूर हो जाएंगे। अगर आप अपनी कुंडली में शनि, राहु और केतु संबंधी दोष हैं तो शिवजी को दूध और काले तिल चढ़ाएं। दोस्तों, न्यूज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े रहें। नमस्कार।